दोस्तों, आज हम बात करते हैं 498 और 406 दहेज केस में बेल के बारे में कि इन केसों में बेल कैसे लें। अगर पत्नी इन सेक्शन के अलावा रेप और छेड़खानी के भी सेक्शन अपने ससुर, देवर, जेठ के ऊपर लगा देती है तो ऐसी कंडीशन में हम कैसे बेल लें। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Advocate Dheeraj Kumar, आपका स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, 498A ये सेक्शन IPC का सेक्शन है। ये सेक्शन कहता है कि अगर पत्नी को उसका पति या उसके बाकी परिवार वाले दहेज के लिए परेशान करते हैं तो वो इस धारा में उनके खिलाफ एफ आई आर रजिस्टर करवा सकती है। इसमें 3 साल तक की सज़ा है और जुर्माना भी है। ये नॉन बेलेबल ऑफेंस है। इसके साथ ही अगर उस पत्नी का सामान अपने ससुराल में रखा हुआ है तो 406 IPC का सेक्शन और इसमें ऐड करवा सकती है। इसमें 3 साल तक की सज़ा है, ये भी नॉन बेलेबल ऑफेंस है। दोस्तों, अगर बेल के बारे में बात करें तो हम इस बेल को दो हिस्सों में बांटते हैं। सबसे पहले ये हिस्सा कि जिसमें 498 और 406 सिर्फ इन्हीं सेक्शन में, या इसके अलावा कोई 406 थ्रेट का या 323 मार पिटाई का भी सेक्शन ऐड है, इसमें ही एफ आई आर होती है। और दूसरा हिस्सा वो है जिसके अंदर पत्नी छेड़खानी और रेप, मतलब 354, 376 के एलिगेशन लगा करके ससुर और देवर जेठ पर एफ आई आर रजिस्टर कराती है। तो सबसे पहले बात करते हैं अगर वो सिंपल एफ आई आर कराती है तो सबसे पहले तो मैटर जैसे आप जानते हैं कि वुमेन सेल में जाता है, वहाँ से अगर सेटलमेंट नहीं होता है तो एफ आई आर के ऑर्डर पास होते हैं एफ और एफ आई आर रजिस्टर हो जाती है। नॉर्मली इसमें अब आपको बेल लेने की जरूरत नहीं पड़ती। सेकेंड जुलाई 2014 में एक supreme court की जजमेंट पास हुई थी जो कि Arnesh Kumar versus state of Bihar की जजमेंट थी। इसमें क्लियर क्या हुआ था कि 498A एक फैमिली मैटर है, बेशक ये नॉन बेलेबल है, लेकिन इसमें सज़ा 3 साल तक की है। अगर 3 साल तक की सज़ा और नॉर्मली 3 से 7 साल तक की सज़ा में कोई भी मैटर आपके पास आता है तो आप बिना डीसीपी साहब की परमिशन के उसमें किसी को अरेस्ट नहीं करेंगे। और ख़ासकर इस सेक्शन के लिए ज़्यादा जोर दिया गया था। उसके बाद ही हस्बैंड की और उसके फैमिली मेम्बर्स की अरेस्ट होनी बंद होगी। नॉर्मली आज की डेट में विदाउट अरेस्ट ही चार्जशीट फाइल होती है, लेकिन इसके बाद भी अगर कोई पुलिस वाला अगर लड़कियों की जो लड़की है, पत्नी है, उसके इन्फ्लुएंस में है या उनके दबाव में है और ऐसे में हस्बैंड को परेशान करता है, उसकी फैमिली मेम्बर को परेशान करता है, तो नॉर्मली आप उसकी शिकायत डीसीपी साहब से कर सकते हैं। अगर वहाँ से आपकी बात नहीं बने तो आप एंटीसिपेटरी बेल अप्लाई करें सेक्शन 438 सीआरपीसी में। कोर्ट में आप एप्लीकेशन लगाते हैं तो कोर्ट आईओ को बुलाती है, उससे जवाब मांगती है कि इनको अरेस्ट करने की आपको जरूरत क्या है, आप डीसीपी साहब की परमिशन दिखाइए। नॉर्मली जो जजमेंट का मैंने जिक्र किया अर्नेश कुमार की, इसके बाद और भी बहुत सारी जजमेंट्स आई है। ये अकेली जजमेंट नहीं, ये सबसे पहली जजमेंट थी। इसके बाद और भी बहुत सारी जजमेंट आई जिनका हवाला हम दे सकते हैं। तो ऐसी कंडीशन में जब आईओ को कोर्ट बुलाती है, उससे पूछती है, तो नॉर्मली उसके पास परमिशन होती ही नहीं है, क्योंकि कोई भी डीसीपी इस बात के लिए परमिशन नहीं देता है कि आप 498 सिंपल एफआईआर उसमें आप किसी को जाकर अरेस्ट करें। तो 3 साल तक की जो सज़ा है वाले केस है, जो एफआईआर होती है, इनमें अगर सज़ा भी हो जाती है तो भी उसी वक्त ही एमएम कोर्ट से बेल भी हो जाती है। इसलिए स्पेशल इसके अंदर कोर्ट ने रिगार्ड दे करके जजमेंट पास की हुई। तो नॉर्मली अगर ऐसी कंडीशन आपके सामने आए तो आप कोर्ट में बेल लगाए, आपको आसानी से बेल मिल जाएगी।
लेकिन फिर भी अगर बेल लेने में कोई परेशानी आए या कोई लड़की ज़्यादा बोले या फिर पीपी साहब ज़्यादा चिल्लाए या उसने अपना कोई एडवोकेट किया, तो आप ऐसे में बात रखें कि फैमिली मैटर है और अभी ये मैटर ऑफ ट्रायल है। अभी जब ट्रायल में पता लगेगा सच कौन बोल रहा है, झूठ कौन बोल रहा है, हमारे पास भी अपने विटनेसेस हैं और जिसने एलिगेशन लगाया इसके पास कोई सबूत नहीं है, कोई विटनेस नहीं है, कोई इसने रिकॉर्डिंग नहीं इसके अंदर लगाई हुई है, तो ऐसी बातों का हवाला दे करके हम इसमें नॉर्मली अगर कोई बात अटकती हुई तो बेल ले सकते हैं। अब हम सेकेंडली बात करते हैं कि अगर वाइफ ने अपने आरोप रेप और छेड़खानी के लगाए हुए हैं और वो देवर, जेठ या ससुर पर लगाए हुए, तो ऐसी कंडीशन में बेल कैसे ले। दोस्तों नॉर्मली जब ऐसे एलिगेशन लगते हैं तो इसके अंदर एफआईआर भी दो तरीके से होती है। जैसे सपोज कीजिए आज अगर वाइफ कंप्लेंट करती है कि भाई मेरे ससुर ने या मेरे देवर जेठ ने मुझे छेड़ा, तो तीन सौ चौवन के एलिगेशन लगे तो तीन सौ चौवन की एफ आई आर तो उसी वक्त तुरंत ही हो जाती है, क्योंकि वन सिक्सटी सिक्स से IPC कहता है अगर पुलिस वाले की छेड़खाने की या रेप की या एसिड अटैक की किसी लेडीज की कंप्लेंट नहीं लगे तो उन्हीं को दो साल तक की सज़ा हो जाएगी। तो नॉर्मली वे डायरेक्ट एफ आई आर कर दे। तो ऐसे में वाइफ अगर उसी वक्त उसी में 498 और 406 IPC के भी एलिगेशन ऐड करा करके एफ आई आर रजिस्टर करा देती है तो उसमें वाइफ को नुकसान होता है, हस्बैंड को ज़्यादा फायदा होता है, उसमें बेल लेने ज़्यादा ईजी होता है। लेकिन कई बार क्या करते हैं, वाइफ भी चालाकी खेल जाती है या फिर आईओ भी मिलकर चालाकी खेल जाता है कि तीन सौ चौवन या तीन सौ छिहत्तर के एलिगेशन की तो एफ आई आर अलग से रजिस्टर कर देते हैं उसी वक्त ही, और बाकी एलिगेशन के लिए उस वाइफ की फाइल को वुमेन सेल भेज देते हैं ताकि फोर नाइन्टी और फोर जीरो सिक्स की एफ आई आर अलग से रजिस्टर हो। ऐसे में हस्बैंड को नुकसान होता है और वाइफ को ज़्यादा फायदा होता है। ऐसी कंडीशन में आपको इस बात का ध्यान रखना चाहिए, जब एफ आई आर रजिस्टर हो रही हो तो इकट्ठी एक ही बार होने देनी चाहिए, क्योंकि जब सारे ही सारे सेक्शन एक ही जगह मिलेंगे तो आपको बेल लेने में आसानी होगी। हस्बैंड कोर्ट में ही कह सकता है देखो जी ये तो दहेज का झूठा केस कर रही थी, ये बाकी एलिगेशन उसने बेकार के लगाए। लेकिन अगर दोनों एफ आई आर अलग अलग होती है तो ये हो जाता है कि भाई इसके साथ गलत हुआ है पत्नी के साथ, इसलिए इसने तीन सौ चौवन या तीन सौ छिहत्तर की एफ आई आर रजिस्टर कराई है और बाद वाली जो दहेज की है वो तो अलग चल रही है। तो ऐसे में बेल लेना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। लेकिन फिर भी अगर आपके पास ऐसे एलिगेशन लगे या ऐसी कंडीशन आए तो क्या करना चाहिए? सबसे पहले आप आईओ इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर को अप्रोच करें, उससे कहे कि वो इन्वेस्टिगेशन में इन सेक्शंस को निकाल दे। उसकी अपनी पावर होती है पुलिस की, वो चाहे तो इन्वेस्टिगेशन में सेक्शन निकाल सकती है। सपोज कीजिए वाइफ ने अगर मेडिकल नहीं कराया या फिर मेडिकल में कुछ नहीं आया है तो तीन सौ चौवन तीन सौ छिहत्तर के सेक्शन निकल सकते हैं। या फिर तीन सौ चौवन के उसने एलिगेशन लगाए हैं, कपड़े फाड़े हुए हैं, अपने आप को स्क्रैचेस मार के उसने मेडिकल करा लिया, तो ऐसे में तो हटना बहुत ज़्यादा मुश्किल है, ऐसे में तो नहीं हट सकते। फिर तो कोई यही हो सकता है कोई वीडियो आपने बनाई हो या फिर पहले से कोई रिकॉर्डिंग हो जिसमें वाइफ कह रही है कि तो मैं झूठा फंसाऊंगी, या कोई पब्लिक विटनेस आपको अड़ोस पड़ोस का मिल जाए जो गवाही दे, या फिर घर में ही कोई ऐसा मेंबर हो जिसका उस एफ आई आर में जिक्र नहीं हो तो वो उसके अंदर एज ए विटनेस बन करके गवाही दे, तो सेक्शन हट सकते हैं, वरना सेक्शन जल्दी हटते नहीं है। अगर मेडिकल नहीं है तो सेक्शन हटा सकते हैं पुलिस आसानी से। तो ऐसे में पुलिस को अप्रोच करें, वे सेक्शन हटवाएं।
लेकिन अगर पुलिस वे सेक्शन भी ना हटाए, भाई तीन सौ चौवन तीन सौ छिहत्तर के एलिगेशन एज इट इज ही रहने दे, तो ऐसी कंडीशन में क्या करें? फिर आप अपनी बेल लगाएं। नॉर्मली अरेस्ट इसमें डायरेक्ट तब भी नहीं होते हैं, आपको मौका मिलता है तो एंटिसिपेटरी बेल लगाएं। अगर एंटिसिपेटरी बेल के चांसेस नहीं है, अगर अरेस्ट ही हो गए हैं वे लोग, तो फिर 439 सीआरपीसी में आप अपनी पक्की बेल लगाएं, क्योंकि ये सेशन ट्रायल है। नॉर्मली दोस्तों अगर तीन सौ चौवन के एलिगेशन है तो एम एम ट्रायल बनेगा, तो 438 सीआरपीसी एप्लीकेशन लगेगी। लेकिन अगर रेप के एलिगेशन है तो आपको सेशन में डायरेक्ट बेल लगानी चाहिए 439 सीआरपीसी में। अब बात करते हैं कि बेल अगर हम लगाते हैं तो बेल में हम अपनी क्या बातें रखते हैं। कोर्ट के सामने सबसे पहले ये रखें कि, कि भाई इससे पहले मेरे खिलाफ कोई भी एफ आई आर रजिस्टर नहीं हुई है, मैं एकदम क्लीन चिट व्यक्ति हूँ, मेरे खिलाफ कभी कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड नहीं रहा है। अगर आपकी शादी हो चुकी है या बच्चे हैं तो आप उनका हवाला दें कि भाई मेरा अपना परिवार है, मैं परिवार में अकेले कमाने वाला हूँ, मुझे बच्चों की देखभाल करनी है, मेरी पत्नी भी है। अगर कोई पहले आपने ही उस लेडीज़ की, अब जैसे कि आपकी भाभी लगती है या फिर छोटे भाई की बहू है या फिर बेटे की बहू है, तो उसके खिलाफ कोई आपने पहले कंप्लेंट की हुई है तो आप उसका हवाला कोर्ट में देते थे कि जी मैंने पहले इसकी कंप्लेंट की हुई है और इसने झूठा एलिगेशन मेरे खिलाफ ये लगाया। इसके अलावा अगर वाइफ ने कोई ऐसा भी एलिगेशन लगाया है और उसमें मेडिकल नहीं है तो आप ये बात कह सकते हैं, देखो जिसने कोई भी मेडिकल अपना नहीं करवाया है या फिर कोई मेडिकल में कुछ नहीं आया तो मेरे फेवर में जाना चाहिए। नॉर्मली एक घरेलू मैटर है, घर में रह रही थी तो और मेंबर भी वहाँ मौजूद थे, तो ऐसी कंडीशन में मैं ऐसे गलत, अ, काम कैसे कर सकता हूँ, इस बात को भी रख सकते हैं। कोई फैमिली मेम्बर जिसका एफ आई आर में नाम ना हो वो हो, या अड़ोसी पड़ोसी कोई ऐसा हो जो आपके लिए गवाही दे सके, तो उसका एफिडेविट भी बेल में लगाए और उसको कोर्ट में खड़ा करके कोर्ट में उसकी गवाही के लिए जोर भी दे, ताकि जज साहब आपको आसानी से बेल दे। नॉर्मली ऐसी कंडीशन में अगर अरेस्ट हो ही जाते हैं तो जल्दी बेल मिल जाती है, क्योंकि सभी को पता होता है कि फैमिली मैटर है, झूठ भी हो सकता है। तो इस बात से बिल्कुल भी ना डरे कि आपके खिलाफ ऐसे एलिगेशन लगे हैं, कोई रेप या छेड़खानी का लगा है, भाई मेरे भाई के खिलाफ लगा है या मेरे पिताजी के खिलाफ लगा है, मेरे बड़े भाई के खिलाफ लगा है, मेरी वाइफ ने ऐसे लगाए हैं, तो बिल्कुल भी ना डरे बेल के लिए। मोस्टली तो आईओ से कहकर ही उन सेक्शन को हटवा ले, अगर नहीं हटे तो बेल लेकर निश्चिंत रहे। सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ ही होती है बेल के लिए भी, केस जीतने के लिए भी रिकॉर्डिंग एविडेंस जितना हो सके वो इकट्ठा करें। अगर पहले आपने इकट्ठे कर लिए हैं जिसमें वाइफ कह रही है, कोई थ्रेट दे रही है, जैसे कि मैं आपको झूठे केस में फंसा दूंगी या फिर कुछ बुरा करवा दूंगी या पिटवा दूंगी या मेरी जान पहचान है, तो उसको यूज़ करें। अड़ोसी पड़ोसी है, उसकी गवाही है, उन विटनेसों को यूज़ करें। कोई लेन देन किसी प्रकार का हुआ है, कोई अकाउंट में है या वो सामान कोई लाई है, कोई वीडियो बनी है, उस चीज़ को यूज़ करें कि भी ये जो कह रही है सामान के लिए ज़्यादा इतना नहीं, इतना कमी है, ये देखिए वीडियो में देखिए, ये फ़ोटो देखिए, उस चीज़ को भी यूज़ करके आप आसानी से बेल ले सकते हैं और केस भी जीत सकते हैं। आशा करता हूँ आपको मेरी जानकारी पसंद आई होगी। तो मिलते हैं एक नई वीडियो में नई चीज़ के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।